तो हेलो दोस्तों, Matel Mechanical यूट्यूब में आपका स्वागत है। तो गाइस आप टू व्हीलर के लगते रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हो तो हमारी चैनल Matel Mechanical सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आने वाला वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिले। तो गाइस देखिए, ये है हीरो Maestro और आज का इस वीडियो में उसका सेल बेंडिक्स कैसे चेंज करते हैं वो मैं दिखाने वाला हूँ। तो गाइस देखिए, ये ये उसका सेल बेंडिक्स है और पुराना उसका सेल बेंडिक्स मैं दिखाता हूँ उसमें क्या दिक्कत आई है। तो देखिए, उसका जो बेंडिक्स है पूरी तरह टूट गया है और पहले से मैंने किक कवर ओपन कर दिया है। देखिए, ये उसका किक कवर है, उसमें सेल नहीं बजता था, किक भी नहीं लगती क्योंकि उसका सेल बेंडिक्स है। देखिए, वो सेल प्लेट में पूरी तरह फंस गया है। देखिए, ये पूरी तरह जाम हो गया है, इसीलिए उसको बाहर निकालना है। तो गाइस देखिए, उसको बाहर निकालने के लिए ये सेल प्लेट आपको ओपन करनी पड़ेगी, क्योंकि ये उस पूरी तरह टूट गया है, इसीलिए ये सेल प्लेट ओपन करनी पड़ेगी, क्योंकि वो सही होगा तो आपको ये प्लेट ओपन नहीं करनी पड़ेगी। तो भाई देखिए, ये उसकी 22 नंबर की नट भी आपको ओपन करनी पड़ेगी। तो देखिए, आपको ये बॉक्स पोना लेकर 22 नंबर का देखिए उसका बॉक्स पोना लेकर आपको इस तरह ओपन करना। तो गाइस देखिए, ऐसा टूल्स आपके पास होना ज़रूरी है, क्योंकि इस तरह टूल को फिटिंग करना है। फिटिंग करने के बाद ये नट ओपन होगी 22 नंबर की। तो देखिए, इस तरह टूल्स पकड़ के आपको घुमाना है। देखिए, तो इस तरह पूरी पकड़ रख के इस टूल को घुमाना है। तो देखिए, ये उसकी 22 नंबर की नट है, वो मैंने निकाल दी। उसके बाद देखिए, उसका वॉशर है, वॉशर के बाद उसका एक किक रेचेट है। किक रेचेट के बाद देखिए, ये प्लास्टिक लोहे वाला फैन है और देखिए ये उसका वॉशर है, ये उसका किक रेचेट। उसके बाद देखिए, पूरी प्लेट को इस तरह बाहर निकालना है। देखिए, तो सबसे पहले टूल्स को ओपन कर देना है। टूल्स को ओपन करने के बाद देखिए, ये उसकी प्लेट है, प्लेट को निकाल देना है। उसके बाद वो सेल बेंडिक्स निकलेगा। तो देखिए, तो गाइस देखिए, ये उसका सेल बेंडिक्स है, पूरी तरह कट चुका है, इसमें दिक्कत आई है, इसलिए सेल स्टार्ट गाड़ी नहीं होती और उसकी सेल डिस्क में पूरी तरह जाम हो गया था, इसलिए उसकी किक नहीं बजती और गाड़ी सेल स्टार्ट नहीं होती। तो देखिए, उसके पीछे एक वॉशर आता है, ये वॉशर को आपको निकाल देना चाहिए। तो देखिए, ये पतला वाला वॉशर। तो गाइस देखिए, ये सेल बेंडिक्स ख़राब होने के बाद आपकी गाड़ी में सेल नहीं लगता और किक भी नहीं लगती, क्योंकि सेल बेंडिक्स टूट गया है। और देखिए, ये पुराना वाला और ये न्यू सेल बेंडिक्स। तो देखिए, ये न्यू बेंडिक्स में फिटिंग करने वाला हूँ, क्योंकि फिटिंग करने के बाद वो सेल सही लगेगा। तो देखिए, सेल बेंडिक्स इस तरह वर्क करना चाहिए, आप इस तरह चेक करके आपको फिटिंग कर देना चाहिए। तो गाइस देखिए, जो वॉशर था मैंने पहले आपको दिखाया था, वो वॉशर पीछे से लगा देना चाहिए। देखिए, ये वाला वॉशर आपको सेल बेंडिक्स के पीछे ज़रूर लगा देना चाहिए। तो इसमें गाइस बेंडेक्स पूरी तरह टूट जाने के बाद ये सेल नहीं बचता था और उसका बेंडेक्स पूरी तरह सेल प्लेट में फिटिंग हो गया था, इसीलिए उसकी किक भी नहीं लगती थी। तो गाइस देखिए सेल बेंडेक्स को इस तरह उसका ग्रूव है वो इंस्टॉल कर देना है। देखिए इस तरह इंस्टॉल कर देना है। उसके बाद देखिए उसका जो कवर है, सेल बेंडेक्स का कवर, देखिए इस कवर को आपको दो दो खांचे हैं इसमें इस तरह अच्छे से इंस्टॉल कर देना है। देखिए इस तरह उसका जो जगह है वो बिल्कुल आराम से मूव हो जाएगा। तो गाइस देखिए उसका सेल बेंडेक्स इस इस तरह फिटिंग किया जा सकता है। और गाइस देखिए ये उसकी सेल प्लेट है और सेल प्लेट को मैंने बेंडेक्स भी लगा दिया है और बेंडेक्स लगाने के बाद वो सेल प्लेट लगाऊंगा। तो गाइस सेल प्लेट को इसलिए मैंने ओपन किया क्योंकि उसका बेंडेक्स पूरी तरह टूट गया था और उसकी प्लेट में फिटिंग हो गया था, वरना ये सेल प्लेट आपको ओपन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, डायरेक्ट ही उसका सेल बेंडेक्स फिटिंग होता है। तो गाइस देखिए मैंने मैं फिटिंग कर रहा हूँ कि क्रैचेट भी मैंने लगा दिया, उसका वॉशर लगा दिया। उसके बाद उसकी 22 नंबर की जो नट है, तो देखिए 22 नंबर की नट को इस तरह फिटिंग किया जा सकता है। तो देखिए सारा सेल प्लेट उसकी देखिए जो मैंने आपको दिखाया था वो टूल्स को इस तरह फिटिंग कर देना है। टाइम इस टूल को इस तरह फिटिंग करके अच्छे से टेन एम दस एम एम का जो फिक्स पाना लेकर उसको फिटिंग कर देना है उस टूल्स को। उसके बाद जो उसकी जो नट है वो नट को आपको फिटिंग करना है। तो गाइस देखिए इस तरह उसको आपको फिटिंग करना है। 22 नंबर का बॉक्स पाना लेकर जो उसकी सेल प्लेट है और उसका टूल्स है फिटिंग करने का, देखिए सेल प्लेट को लॉक करने का, देखिए ये टूल्स है, ये टूल्स को आपको इस तरह फिटिंग करके उसकी जो 22 एम एम की जो नट है आपको बॉक्स पाना से उसको अच्छे से फिटिंग कर देना चाहिए, क्योंकि आपने ये अच्छे से फिटिंग नहीं किया तो उसकी जो सेल प्लेट है वो ओपन होगी। और देखिए तो गाइस देखिए ये टूल्स को मैंने सेल प्लेट में फिटिंग किया था। तो गाइस देखिए इस तरह आप टूल्स को ओपन कर देना है। तो देखिए ये उसकी जो सेल प्लेट मैंने लगा दी है। तो गाइस देखिए हीरो Maestro में ये दिक्कत आई थी और उसका ओनर ने आके मुझे बोला कि मेरी गाड़ी में सेल नहीं बजता और किक भी नहीं बजती। तो सबसे पहले गाइस मैंने उस, उसका इंजन ऑयल चेक किया तो उसका इंजन ऑयल सही था। तो मैंने बोला उसको कि उसके जो किक कवर है वो ओपन करके दिखना पड़ेगा। तो गाइस मैंने किक कवर ओपन किया तो उसका जो सेल बेंडेक्स है पूरी तरह टूट चुका था और उसका जो सेल बेंडेक्स उसकी जो सेल प्लेट है इसमें पूरी तरह फिटिंग हो गया था, इसीलिए उसकी किक नहीं लगती थी और उसका सेल भी नहीं लगता था। तो मैंने उसको बोला कि उसका सेल बेंडेक्स चेंज करना पड़ेगा। तो गाइस देखिए यही दिक्कत हीरो Maestro में आई थी और सेल उसका सेल नहीं लगता था। तो गाइस देखिए इस तरीके से आप तो गाइस देखिए मैंने आपको लाइव दिखा दिया उसका सेल बेंडेक्स कैसे चेंज करते हैं। तो गाइस देखिए किक कवर मैंने जहाँ से ओपन किया वहाँ मैं इंस्टॉल कर देता हूँ। और देखिए उसका जो एट एम एम का जो बोल्ट है वो एट एम एम का टिप बना लेकर वो मैंने वहाँ फिटिंग कर दिया है। तो गाइस देखिए ये थी हीरो Maestroho और इसमें सेल बेंडेक्स को कैसे चेंज करते हैं ये मैंने आपको लाइव दिखा दिया। तो गाइस हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। ऐसे सारे टू व्हीलर के लगते रिलेटेड वीडियो हम बनाएंगे।